Hello students, hope you good. So guys, आज हम स्टार्ट करेंगे Guass's Theorem. देखिए Guass's Theorem क्या होती है, बहुत अच्छे से समझेंगे इसको, and it this is very important question, ठीक है ना। और इसके, इसके बाद इसकी application पार्ट भी देखेंगे हम। तो Guass's Theorem समझने से पहले आपको ये डायग्राम समझनी पड़ेगी। हमारे पास एक स्फेरिकल शेल है जो आप देख सकते हैं यहाँ पे, this is spherical shell. इस स्फेरिकल शेल का रेडियस मैंने कितना लिया है, this is are, radius इसका आर है। और मैंने इस स्फेरिकल शेल के सेंटर में मैंने एक चार्ज रखा है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और चार्ज का कौन सा चार्ज है, ये पॉजिटिव चार्ज, और इसका इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगा वो आउटवर्ड्स होगा। अब आप देख सकते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर की तरफ है, ठीक है। अब Guass's Theorem समझने से पहले आपको समझ आना चाहिए कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होता है। इलेक्ट्रिक फ्लक्स का मतलब ये होता है कि कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस किसी सरफेस के थ्रू पास कर रही है। फॉर एग्जांपल ये कोई सरफेस है मेरे पास, इसके थ्रू कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पास करती है उसी को हम कहते हैं इलेक्ट्रिक फ्लक्स। और इलेक्ट्रिक फ्लक्स को किससे डिनोट किया जाता है, फाई से। सेम इन सिमिलर वे हमारे पास सेंटर में पॉजिटिव चार्ज है तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन जो होगी आउटवर्ड्स होगी, बाहर की तरफ, ठीक है। मतलब ये जो बाहर जो सरफेस है, ये सरफेस जो बाहर है, इसके through electric field lines pass करेंगी, मतलब इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकलेगा, ठीक है। अब गॉस ने क्या कहा, Guass's Theorem ने यही कहा कि टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो निकलता है इस सरफेस के थ्रू, ठीक है, टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो निकलता है इस सरफेस के through, that is equal to Q divided by epsilon naught. Q मतलब कितना चार्ज हमने लिया था, डिवाइडेड बाय एप्सिलॉन नॉट। अब इसी थ्योरम को हम प्रूव करेंगे, बहुत आसान वे में प्रूव करेंगे, आप देख लीजिए। तो सबसे पहले मैंने यहां पे क्या किया, स्फेरिकल शेल लिया, इलेक्ट्रिक फील्ड आउटवर्ड्स है, और यहां पे मैंने एक चीज की, ध्यान से देखिएगा, यहां पे मैंने एक छोटा सा सरफेस एरिया ले लिया, दिस इज सरफेस एरिया, छोटा सा सरफेस एरिया लिया, आप देख सकते हैं छोटा सा। तो इस केस में मुझे बताइए, ये जो सरफेस एरिया लिया मैंने इस स्फीयर का, इस पे आप नॉर्मल ड्रॉ कर लीजिए। नॉर्मल का मतलब होता है 90 डिग्री ड्रॉ कर लीजिए। अब आप देख सकते हैं इस स्फीयर पे जो मैंने 90 डिग्री डाल दिया, नॉर्मल डाल दिया, उसकी डायरेक्शन ये मान लीजिए ऐसे, उसकी डायरेक्शन और इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन जो है बिल्कुल सेम है। तो अगर इनकी डायरेक्शन सेम है, देयरफॉर इनके बीच का एंगल जो बन जाएगा दैट इज 0 डिग्री। बस इसको आप समझ लीजिएगा। उसके बाद अब हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड, देखिए पॉजिटिव चार्ज तो सेंटर में है, अगर पॉजिटिव चार्ज सेंटर में किसी भी पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना हो, ठीक है, आपने पढ़ा होगा अगर हमारे पास कोई चार्ज है, दिस इज चार्ज, किसी भी पॉइंट पे इस चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू फाइंड करनी हो तो उसका फॉर्मूला डायरेक्ट आता है क्या, E equals to Q upon 4 pi epsilon naught distance का स्क्वायर, मतलब आर का स्क्वायर, ठीक है। तो ये आप याद रख लीजिएगा, किसी भी पॉइंट चार्ज की वजह से इतना इलेक्ट्रिक फील्ड होता है। अब सेम मैंने यहां पे लिख दिया है E equals to Q upon four pi epsilon naught R का स्क्वायर। तो उसके बाद अब यहां पे देखिए डी फाई, मतलब ऐसे मैं आपको समझाता हूं, हमारे पास टोटल फ्लक्स की वैल्यू जो होती है that is integration of E dot D S, ठीक है, ये फ्लक्स का फॉर्मूला होता है। अब integration of E dot D S है, अब मुझे बताइए phi equals to integration of E dot D S, E की वैल्यू मैंने यहां पे पुट कर दी क्या, Q upon four pi epsilon naught. अब आप देख सकते हैं Q upon four pi epsilon naught R का स्क्वायर मैंने पुट कर दी है और साथ में क्या है डी एस, और डॉट प्रोडक्ट जो है वो कन्वर्ट हो जाएगा कॉस ऑफ थीटा में। और मैं पहले ही बोल चुका हूं आपको ई और डी एस के बीच में टोटल एंगल कितना है, जीरो डिग्री, तो देयरफॉर कॉस जीरो की वैल्यू क्या हो जाएगी वन, जो कि मैंने यहां पे लिख के रखा है कॉस जीरो इक्वल्स टू वन। उसके बाद Q four pi epsilon naught R square को इसको बाहर लाइए। क्यों इसकी इंटीग्रेशन क्यों नहीं हो सकती, क्योंकि अगर Q की आप इंटीग्रेशन कराना चाहते हैं तो साथ में डी क्यू होना चाहिए, अगर आप R की इंटीग्रेशन कराना चाहते हैं साथ में डी आर होना चाहिए, ठीक है ना। तो बट हमारे पास तो ऐसा कुछ है नहीं, देयरफॉर ये सब कांस्टेंट माना जाएगा, इन सबको बाहर लाएंगे हम, ठीक है। बचा इंटीग्रेशन ऑफ डी एस, तो यहां पे आप डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन कैंसिल कर सकते हैं और बचेगा एस। तो एस मतलब total surface area of this sphere. अब total surface area of sphere का फॉर्मूला क्या होता है, total surface area of the sphere का फॉर्मूला होता है फोर पाई आर स्क्वायर. अब फोर पाई आर स्क्वायर लिख दिया मैंने, four pi four pi cancel हो जाएगा, R square R square cancel हो जाएगा, तो बचेगी क्या हमारे पास Q upon epsilon naught. So हमने साबित किया कि टोटल फ्लक्स जो होता है that is equal to one upon epsilon naught times the total charge in the surface. I hope guys you got it. देख लीजिए, दिस वाज Guass's theorem. अब इसका एप्लीकेशन पार्ट है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है।